Hello friends, foodie cook two channel में आपका स्वागत है। आज हम आपके लिए बनाएँगे हेल्दी एनर्जी से भरपूर डेट से एकदम टेस्टी स्पंजी cake. चलिए हम बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लेंगे 250 ग्राम Dates और इसके बीच में से हम सारी गुठलियों को निकाल लेंगे। ये बहुत ही सॉफ्ट हो जाते हैं और इसमें से गुठली आराम से निकल जाती है। ये देखिए, हमने सभी Dates में से गुठली निकाल दी है और इसको हमने एक बाउल में डाल दिया है। अब हम इसमें एक गिलास गर्म दूध लेंगे और इसमें हम सभी Dates को अच्छी तरह भिगो देंगे और इसको चम्मच की सहायता से मिक्स कर लें। ये देखिए, अब हमने सभी Dates को दूध में अच्छी तरह मिक्स कर लिया है। चलिए अब हम इसको मिक्सी में पीसते हैं। अब हम इसमें मिक्सी में इसको एक अच्छा सा पेस्ट बना लेंगे इसका। ये देखिए, हमारे Dates और दूध अच्छी तरह मिक्स हो चुके हैं और अब हम इसको एक बाउल में डाल देंगे। ये हमने वन फोर्थ रिफाइंड लिया है। इसके साथ ही हमने एक कप पिसी हुई चीनी ली है। ये नाप से डेढ़ सौ ग्राम है। चीनी आप कम ज़्यादा भी कर सकते हैं और ये हमने 200 ग्राम मैदा लिया है। इसको भी हम अच्छी तरह छान लेंगे। इसको छानना बहुत ज़रूरी है, तभी हमारा cake एकदम स्पंजी बनेगा। और ये हमने एक चम्मच बेकिंग पाउडर लिया है और आधी चम्मच मीठा सोडा लिया है। और ये हम इसको विस्क की सहायता से अच्छी तरह धीरे धीरे मिक्स कर लेंगे। आप इसको धीरे धीरे चलाते जाएँ और कट फोल्ड की सहायता से इसको मिक्स कर लें। ये देखिए अच्छी तरह मिक्स हो चुका है। इस बैटर को आप ना ज़्यादा पतला बनाएँ, ना ही ज़्यादा गाढ़ा।
ये एक फोल्ड की तरह गिरना चाहिए। अगर ये, अब देखिए इसको हमने ग्रीस करे हुए मोल्ड में डाल लिया है। इसको हमने पहले मक्खन और मैदे से ग्रीस कर लिया था। ऊपर से हमने ये कुछ अखरोट कटे हुए डाले हैं। आप कोई भी ड्राई फ्रूट डाल सकते हैं। ये देखिए, हमने गैस पर पाँच मिनट पहले ही फ्राई पैन में हल्का सा नमक डालकर इसको Preheat कर लिया है। इसको पाँच मिनट मीडियम आंच पर Preheat करें और इसमें हमने मोल्ड को रख दिया है। अब इसको ढककर हम 45 मिनट के लिए पकाएंगे। ये देखिए, अब हमारा cake बनकर तैयार है। अब हम इसको फोक से चेक कर लेंगे। हमारा फोक एकदम साफ़ है, इसलिए हमारा cake बनकर तैयार है। ये देखिए, अब हमारा cake ठंडा हो चुका है। पहले हम इसको साइडों से निकाल लेंगे ताकि ये एकदम चारों तरफ से निकल जाए। ये हमने एक प्लेट ली है और इसमें हम अपने cake को निकाल लेंगे। इसको हल्का सा टैप करें। ये देखिए कितनी ईजली हमारा cake निकल चुका है और देखने में कितना टेस्टी और स्पंजी लग रहा है। अब हम इसको नाइफ़ से काट लेंगे। देखिए कितना सॉफ्ट cake बनकर तैयार हुआ है। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। आप इसे घर में ज़रूर बनाएं, ये बहुत ही हेल्दी और टेस्टी है।